एक बार फिर से Bihar की राजनीति में करवट आया है और ये करवट कहीं ना कहीं अब आने वाले 2024 के चुनाव की धमक दिखाने लगा है। जैसा कि हम लगातार आपको बता रहे हैं कि एक साल के आसपास का वक्त बचा है 2024 के लोकसभा चुनाव में और इसके लिए रणनीतियाँ बनने लगी हैं। लेकिन इन रणनीतियों में जो कुछ भी हुआ है पिछले 48 घंटों में, उसने स्पष्ट किया है कि दोनों ही खेमे पूरी तरह से अब 2024 की तैयारी कर रहे हैं। जहां एक तरफ कुछ दिन पहले नीतीश कुमार महागठबंधन में आए थे और महागठबंधन में आते ही उन्हें प्रधानमंत्री का मटेरियल और प्रधानमंत्री का उम्मीदवार माना जाने लगा था। नीतीश कुमार ने भी इस मामले पर पहल किया था और दिल्ली में बैठ करके सभी गैर भाजपाई दलों के नेताओं से बातचीत शुरू कर दिया था। लेकिन तब नीतीश कुमार को लगा कि ये मामला उनके साथ फिट नहीं बैठता है। वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी इस पूरे गठबंधन और इस कुनबे को बताया था भानुमति का कुनबा। लगभग बात उसी तरफ जा रही थी। कई प्रधानमंत्री के चेहरे सामने आने लगे और एक दूसरे का सहयोग भी कम होने लगा। इसी बीच में कुछ ऐसी घटनाएं घटी जिसको लेकर के नीतीश कुमार अलर्ट मोड में आ गए। हालांकि आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी का दाव और अमित शाह का गेम पूरी तरह से अपने गति से चल रहा था, कहा यह जाता है, और इस बात को लगातार चिल्ला चिल्ला करके जनता दल यूनाइटेड, राष्ट्रीय जनता दल और Bihar में सातों गठ गठबंधन में शामिल दल इस बात को कह रहे हैं कि अमित शाह, गृह मंत्रालय और केंद्र की सरकार यानी भाजपाई सरकार पूरी तरह से विपक्षियों पर हावी है और उनके ऊपर कई तरह की कार्रवाई करा रही है। कई मामलों पर शुरुआती क्षण में नीतीश कुमार ने भी इस बात को उठाया था कि उनके साथ आने के चलते लालू परिवार पर इस तरह की कार्रवाई हो रही है। अब इन सब बातों से अलग Bihar में एक नई राजनीतिक चर्चा शुरू हो गई है। ये चर्चा पिछले 48 घंटे से चल रही है। एक तरफ जहां ईडी और सीबीआई का दबिश लालू परिवार पर बना हुआ है, तो वहीं प्रधानमंत्री के सबसे प्रबल चेहरे में से राष्ट्रीय पार्टी के जो नेता हैं राहुल गांधी, उनका सदस्यता समाप्त होने के बाद अब यह कहानी दूसरे एंगल पर आ गई है। आप समझ सकते हैं कि 2025 तक राहुल गांधी चुनाव लड़ने से अयोग्य हो गए हैं और उन्हें दो साल की सजा हुई थी। इस सारी बात को लेकर के अब नीतीश कुमार का रास्ता बिल्कुल साफ हो गया है। और फिर एक बार नीतीश कुमार जो ये कह रहे थे कि हम प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री की कुर्सी के लिए नहीं, वही नीतीश कुमार अब एक बार फिर से रेस में शामिल हो गए हैं। कहा यहाँ तक जा रहा है कि तेजस्वी यादव ने जब ये बात कही थी तो उन्हें भी पता नहीं था कि नीतीश कुमार और ललन सिंह का प्लान पूरी तरह से अभी खत्म नहीं हुआ है।
इन सारी बातों को लेकर के अब देखना दिलचस्प होगा कि ललन सिंह ने भी एंट्री मार दी है। आपको याद होगा कि मनीष सिसोदिया को जब जेल जाना पड़ा था तो विपक्षी दलों ने मिल करके एक चिट्ठी लिखी थी और उस चिट्ठी में मनीष सिसोदिया के साथ हो रहे जो जांच थे उनको गलत ठहराते हुए भाजपा द्वारा की जा रही इस कार्रवाई को गलत बताया था। इस पर अफसोस भी जाहिर किया था और कहा था कि बदले की कार्रवाई है, ये डरी हुई है भारतीय जनता पार्टी, इसलिए इस तरह की बात कर रही है, जिसमें जनता दल यूनाइटेड शामिल नहीं था। यहाँ तक कि उसमें तेजस्वी यादव भी शामिल थे, लेकिन जनता दल यूनाइटेड ने उसमें पहल नहीं किया था। अब इसी मुद्दे को लेकर के ललन सिंह का कहना है कि हम इस अभियान में शामिल है और चौदह दल मिल करके इस तरह के भारतीय जनता पार्टी के कार्रवाई पर कहीं ना कहीं अपना विरोध जाहिर कर रहे हैं। इसके साथ साथ आने वाले 2024 के चुनाव के लिए एक बार फिर से नीतीश कुमार का नाम सामने करने की तैयारी शुरू हो चुकी है। एक तरफ राहुल गांधी का सजा होना और दूसरी तरफ नीतीश कुमार के लिए लॉटरी लगना, कहा जा सकता है कि ये वक्त ने कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को भाग्य के साथ भी पूरी तरह से न्याय किया है। नीतीश कुमार जो बार बार ये कह रहे थे कि वो प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री बनने के लिए राजनीति नहीं कर रहे हैं, बल्कि सेवा के लिए कर रहे हैं, तो हो सकता है कि एक बार फिर से सेवा का अवसर नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री के उम्मीदवारी के रूप में मिल जाए, क्योंकि राहुल गांधी पर इस तरह के कार्रवाई से उनके सदस्यता समाप्त होने से नीतीश कुमार के लिए रास्ता खुल गया है और इस अवसर को दोनों हाथ से लपकने के लिए नीतीश कुमार और ललन सिंह पूरी तरह से तैयार नजर आ रहे हैं। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, अगली खबर में जल्दी ही मुलाकात होगी।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।